तो फाइनली अंकिता लोखंडे ने भाई मनारा के खिलाफ बात कर ही ली क्योंकि वो मनारा ही थी जिनके कुछ स्टेटमेंट्स को कभी अगरी नहीं करती है और खुद ही उस चीज पर स्टैंड नहीं लेती है और भी अगर देखा जाए तो अंकिता ने जिस तरीके से भाई लिफ्ट अंड राइट एक्सपोज किया है मनारा को ये चीज जरूरी था ये रियालिटी चेक जरूरी था मनारा को अगर क्या हुआ है ऐसा और क्यों जनता ये कह रही है कि मनारा को अंकिता ने पूरा क्लियर तरीके से एक्सपोस कर दिया है दजिया उड़ा दिया है आई आपको देते हैं इस बारे में पूरी कबर नमश्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फीफा फूस और मैं हूँ आपका दोस्तों खोश करेश कांदू अपको बता देगी भाई अंकिता लोखंडे को बाहर ओडियंस से प्यार तो मिल रहा है साथे साथ सपोर्ट भी मिल रहा है और वहीं उसी तरफ मना रहा है जिनको कुछ दिन पहले की बात है भाई बहुत लोग प्यार कर रहे थे बहुत लोग जो है थोड़ा सा दिन उड़ गया मनारा से और बहुत सारे लोग मनारा से नाराज भी रहे लगे लेकिन इससरा आपको बतायों तो मनारा ने एक बात कही थी कि मैं नहीं रह सकती है ऐसी कैरेक्टरलेस लड़कियों के बीच यह मनारा का शब्थ था जो नने अंकिता और अंकिता ने क्लियर लिए बात बोली कि तुम एक नंबर की जूटी हो तुम अपने शब्दों पर नहीं रह सकती तुम जिस तरीके से बाते घुमाती हो रहन दो आज के बाद मुझसे बात मत करना यह बातें अंकिता ने कही है फिलाल इस पर आपकी क्या रहा है अस बार